बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं Discovering Tut। पिछले वीडियो में हमने जाना इस प्राचीन मिस्र के राजा के बारे में और उसके परिवार के बारे में, पर अभी भी बहुत सारी बातें जानने बाकी हैं इस राजा टट के बारे में। तो बच्चों चलो करते हैं इस चैप्टर के तीसरे भाग की शुरुआत। रिगार्डलेस ऑफ his fame, अपनी प्रसिद्धि के बावजूद, फेम यानी क्या होता है? प्रसिद्धि, तो प्रसिद्धि के बावजूद, and the speculations about his fate, और उसकी किस्मत के अनुमानों के बावजूद, Tut is one mummy among many in Egypt. Tut बहुत सारी ममियों में से एक ममी है इजिप्ट की। How many, कितनी ममी है इजिप्ट में? नो वन नोज, ये बात कोई नहीं जानता। The Egyptian mummy project, जो इजिप्शियन ममी प्रोजेक्ट है, which began an inventory in late 2003, जिसने आरंभ किया इन्वेंटोरी इन लेट 2003, इन्वेंटोरी यानी कि सूची बनाना 2003 में, हैज़ रिकॉर्डेड, इसने अभिलिखित कर लिया है ऑलमोस्ट 600 सो फार, लगभग 6000 ममियों के बारे में लिखित अभिलिखित कर लिया है इजिप्शियन ममी प्रोजेक्ट के अंदर। एंड स्टिल काउंटिंग, और अभी भी ये काउंटिंग कर रहे हैं, गणना कर रहे हैं, मतलब अभी भी बच्चों इजिप्ट में इनको ममीज मिल रही हैं। The next phase, जो दूसरा चरण था, अगला चरण था, स्कैनिंग द ममीज, वो क्या था भाई, ममीज को स्कैन करना with a portable CT machine, जो कि कैसे किससे किया जाता था स्कैन, एक पोर्टेबल, एक चलती फिरती सीटी मशीन से, डोनेटेड बाय, जिसको दान किया गया था the National Geographic Society, National Geographic Society के द्वारा एंड सीमेंस के द्वारा। तो बच्चों क्या क्या हमने यहाँ पे शब्द पढ़े हैं, देखिए हम क्या कर रहे हैं, हर शब्द को साथ साथ रिवाइज कर रहे हैं। तो सबसे पहला है रिगार्डलेस। रिगार्डलेस यानी कि बावजूद, फेम यानी कि प्रसिद्धि, स्पेक्यूलेशंस यानी कि अनुमानों, फेट मतलब नियति, इन्वेंटोरी यानी कि सूची, रिकॉर्डेड मतलब अभिलिखित, काउंटिंग यानी कि गणना करना, फेज मतलब चरण, पोर्टेबल यानी कि चलता फिरता, डोनेटेड यानी कि दान दिया। तो भाई ये जो ममीज है इनको स्कैन किया जाता है पोर्टेबल सीटी मशीन से, चलती फिरती सीटी मशीन से, जिसको दान किया गया है, यानी कि सीटी मशीन जिसे दान किया गया है नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी और सीमेंस के द्वारा। It's manufacturers, क्या है बच्चों सीमेंस? ये जो मशीन है, सीटी मशीन है, उसके मैन्युफैक्चरर है, निर्माता हैं।
King Tut is one of the first mummies to be scanned in death as in life, moving regally ahead of his countryman. तो जो राजा टट हैं वो one of the first mummies हैं, यानी कि बहुत सारी मम्मी में से पहली वो मम्मी है टू बी स्कैन, जिसको जांचा जाएगा, इन डेथ मृत्यु के बाद, एज इन लाइफ जैसे कि उन्होंने अपने जीवन में किया, मूविंग रीगली, वो क्या करते थे राजा, रीगली यानी कि शान से के साथ में अहेड बढ़ते थे, आगे रहते थे, ऑफ his country man अपने देशवासियों से। तो बच्चों क्या क्या बोला गया है यहाँ पे देखिए, राजा टट जो अपने जीवन में जब वो जीवित थे तब बहुत शान से आगे रहते थे अपने देशवासियों से, उसी प्रकार मृत्यु के बाद भी ये जो राजा टट है इनकी मम्मी को सबसे पहले स्कैन किया जा रहा है। A CT machine scan the mummy head to toe. एक सीटी मशीन ने जांचा उस मम्मी को from head to toe, toe यानी कि पैर की उंगली तक, क्रिएटिंग, और उस सीटी मशीन ने तैयार किए 1700 digital x-ray images. Digital x-ray जो आ, की जो छवियां हैं वो तैयार की सीटी मशीन में, इन क्रॉस सेक्शन अनुप्रस्थ काट में। Tut's head scanned in 0.62 millimetre slices, और जो टट का सर था ना बच्चों उसको स्कैन किया गया 0.62 मिलीमीटर के टुकड़ों में, यानी कि एकदम इतने छोटे छोटे टुकड़ों में उस सर का क्या किया गया बच्चों, उसको स्कैन किया गया। तो क्या क्या शब्द है यहाँ पे देखिए। सबसे पहला है मैन्युफैक्चरर। मैन्युफैक्चरर यानी कि निर्माता, स्कैन्ड यानी कि जांचा गया, रीगली यानी कि शान के साथ, कंट्रीमैन यानी कि देशवासियों, टो मतलब पैर की अंगुली, क्रिएटिंग यानी कि तैयार करना, इमेजेस मतलब चित्र या फिर छवि, क्रॉस सेक्शन मतलब अनुप्रस्थ काट, स्लाइसेस यानी कि टुकड़े। To register its intricate structures, और इतने छोटे टुकड़ों में क्यों सर की स्कैनिंग की गई थी? ताकि दर्ज की जा सके उस सर की इंट्रिकेट स्ट्रक्चर्स को, जटिल संरचनाओं को। Takes on air detail in the resulting image, और ये क्या करता है, आयल डिटेल्स यानी कि बहुत अद्भुत बारीकियां बताता है जो रिजल्टिंग इमेज है, यानी कि जो हमें इमेज मिल रही है, जो छवि हमें मिल रही है उस सीटी स्कैन से, उसमें बच्चों क्या करा गया है, बहुत छोटे टुकड़ों में टट के सर की सर की स्कैनिंग की गई है। इससे क्या होता है, जो इंट्रिकेट स्ट्रक्चर्स हैं, जो जटिल संरचनाएं हैं और जो बारीक, जो बहुत अद्भुत बारीकियां हैं वो भी पता चल जाती हैं उस सीटी स्कैन के द्वारा।
With Tut's entire body similarly recorded, और इसी प्रकार से टट का जो पूरा शरीर था वो क्या हुआ, रिकॉर्ड करा गया, अभिलिखित करा गया। यानी कि बच्चों सीटी स्कैन ने क्या किया है, टट यानी कि राजा टट की वो जो मम्मी थी उसके हर भाग की क्या की है, बहुत बारीकी से जांच की है सीटी स्कैन में। यानी कि हर अंग के बहुत सारी छवियां प्राप्त हुई हैं और बहुत सारी अद्भुत जो बारीकियां हैं वो भी मिली हैं। अ टीम ऑफ स्पेशलिस्ट, एक जो टीम थी स्पेशलिस्ट थी की, विशेषज्ञों की, इन रेडियोलॉजी। कौन से बच्चों विशेषज्ञ थे वो? रेडियोलॉजी के विशेषज्ञ थे, विकिरण विज्ञान के विशेषज्ञ थे। Forensics and anatomy began to probe, इन सभी, इस पूरी टीम ने क्या किया, प्रोब करना शुरू कर दिया, छानबीन करनी शुरू कर दी। द सीक्रेट्स, उन रहस्यों की, that the winged goddesses of gilded burial shrine protected for so long. भाई उन रहस्यों की, उन गुप्त बातों की जांच करनी शुरू कर दी जो कि विंग्ड गॉडेसेस यानी कि पंखों वाली देवियों ने of a gilded burial shrine, एक सोने के पानी चढ़े हुए दफन करने वाले मंदिर की प्रोटेक्शन कर रही थी, रक्षा कर रही थी इतने लंबे समय से। क्या बोला गया है बच्चों, देखिए, एक पंखों वाली देवी है, ये माना गया है कि एक पंखों वाली देवी ये जो दफन करने वाले, जो जगह है, जो मंदिर है, वहाँ की रक्षा कर रही हैं। और इसीलिए कहा गया है कि इस टीम ने, जिसमें विशेषज्ञ थे रेडियोलॉजी के, फॉरेंसिक के, एनाटॉमी के, इन लोगों ने जांच करनी शुरू की उसी जगह की ममीज़ की, और क्या करने लगे, वो रहस्यों का पता लगाने लगे। The night of the scan, जिस रात ये स्कैन किया जाना था, workman carry Tut from the tomb in his box. जो वर्कमैन थे यानी जो मजदूर थे, वो लेके गए टट को अपनी उस कब्र से, अपने बक्से से। तो बच्चों यहाँ पे क्या क्या शब्द हैं रिवाइज कर लेते हैं पहले आगे बढ़ने से। रजिस्टर, रजिस्टर यानी कि दर्ज कराना। इंट्रिकेट मतलब जटिल। फिर है स्ट्रक्चर्स, स्ट्रक्चर्स यानी कि संरचना। एरी यानी कि अद्भुत या फिर अजीब। डिटेल यानी कि बारीकियां। इमेज यानी कि छवि या फिर चित्र। सिमिलरली, सिमिलरली का मतलब क्या होता है? उसी प्रकार। रिकॉर्डेड यानी कि अभिलिखित। फिर है स्पेशलिस्ट। स्पेशलिस्ट होते हैं बच्चों विशेषज्ञ। रेडियोलॉजी यानी कि विकिरण विज्ञान। प्रोब मतलब छानबीन। सीक्रेट्स यानी कि रहस्यों। विंगड यानी कि पंखों वाला। गॉडेसेस, गॉडेसेस होती हैं बच्चों देवियां। गिल्डेड यानी कि सोने का पानी चढ़ा। बरियल दफन। श्राइन का मतलब है मंदिर। और प्रोटेक्टेड यानी कि संरक्षित या फिर जिसकी रक्षा की जा रही हो। तो जिस रात वो स्कैन होना था, जो मजदूर थे वो लेके गए टट को अपनी टूम से, अपनी कब्र से निकाल के। Like pall bearers they climbed a ramp. जिस प्रकार से क्या होते हैं, पॉल बेयरर्स होते हैं, कफन उठाने वाले होते हैं, उसी प्रकार से वो लोग चढ़े एक रैंप पर, एक ढलान पर। And a flight of stairs, और जो फ्लाइट ऑफ स्टेयर्स होती है यानी कि सीढ़ियों पर वो गए। इनटू द स्वर्लिंग, उस घूमते हुए सैंड में जो कि बाहर थी। यानी कि बच्चों क्या किया मजदूरों ने, वो उसी प्रकार से जिस प्रकार से जो शव को ले जाने वाले लोग होते हैं, कफन उठाने वाले होते हैं, उसी प्रकार से मजदूरों ने पहले रैंप पे वो चढ़े, फिर सीढ़ियों पे चढ़े और इस प्रकार से वो बाहर आ गए जहाँ पे क्या थी, घूमती हुई मिट्टी थी। Then rose on a hydraulic lift into the trailer, और उसके बाद उसने उठाया हाइड्रोलिक लिफ्ट को एक ट्रेलर में। दैट हेल्ड द स्कैनर, जिसके अंदर क्या था बच्चों, जिसके अंदर पकड़ा हुआ था एक स्कैनर। हेल्ड द स्कैनर का मतलब क्या होता है भाई, पकड़ा, हेल्ड यानी पकड़ा, पर हेल्ड द स्कैनर यानी कि वो ट्रेलर जहाँ पे वो स्कैनर मौजूद था, वहाँ पे मजदूर लेके गए उस टट को। ट्वेंटी मिनट्स लेटर, बीस मिनट बाद, टू मैन एमर्ज्ड, दो आदमी प्रकट हुए। Sprinted for an office nearby, और वो दौड़ के गए पास वाले, नियर बाय यानी कि पास वाले ऑफिस में। एंड रिटर्न, और ये जो लोग थे दो, वो वापस आए with a pair of white plastic fan, white plastic के फैन के साथ। द मिलियन डॉलर स्कैनर, ये जो मिलियन डॉलर स्कैनर था, ये जो सीटी स्कैनर था, had quit because of sand in cooler fan. Had quit का मतलब बच्चों यहाँ पे क्या है कि भाई वो बंद हो गया था क्योंकि उसके जो फैन था, कूलर फैन था, उसमें मिट्टी चली गई थी। तो बच्चों क्या क्या शब्द है यहाँ पे देखिए। सबसे पहला है पॉल बेयरर्स। पॉल बेयरर्स मतलब कफन उठाने वाले।
फिर है क्लाइम्ड। क्लाइम्ड यानी कि चढ़े। रैंप मतलब ढलान। Flight of stairs, flight of stairs का मतलब है सीढ़ियाँ। स्वर्लिंग यानी कि घूमते हुए। रोज यानी कि उठी। हेल्ड यानी कि पकड़ा। इमर्ज यानी कि प्रकट हुए। स्प्रिंटेड यानी कि दौड़े। Curse Of The Pharaoh. और बच्चों क्या लगा उन आदमियों को कि भाई ये श्राप है उस पैरा का, उस राजा का। जोक्ड अ गार्ड नर्वसली। और ये जो था ये मजाक किया एक गार्ड ने नर्वसली यानी कि घबराते हुए। इवेंचुअली अंत में द सब्स्टिट्यूट फैंस, जो एवज में जो फैन थे यानी कि जो एक्स्ट्रा फैन थे, वर्कड वेल इनफ, उन्होंने सही तरीके से काम किया टू फिनिश, ताकि समाप्त किया जा सके द प्रोसीजर, उस प्रक्रिया को। कौन सी प्रक्रिया चल रही थी बच्चों? टट को स्कैन करने की। After checking that no data had been lost, तो जांच करने के बाद कि कोई भी डेटा लॉस्ट नहीं हो गया था, खो नहीं गया था, the technicians turned Tut over to the workman. वो जो टेक्नीशियंस थे यानी कि जो सिटी स्कैन चलाने वाले थे, उन्होंने फिर से टट को दे दिया उन वर्कमैन को, मजदूरों को। Who carried him back to his tomb, और जिन मजदूरों को दिया उन्होंने क्या किया, वो ले गए टक को वापस से उसकी कब्र में। तो यहाँ पे क्या क्या शब्द हैं बच्चों देखिए। सबसे पहला है कर्स। कर्स यानी कि शाप। जोक्ड यानी कि मजाक किया। नर्वसली यानी कि घबराते हुए। इवेंचुअली मतलब अंत में। सब्स्टिट्यूट यानी कि एवज। फिनिश यानी कि समाप्त। प्रोसीजर यानी कि प्रक्रिया। चेकिंग यानी कि जांच। लॉस्ट यानी कि खोया हुआ। Less than three hours after he was removed from his coffin, तो तीन घंटों से भी कम समय में जब टट को हटा दिया गया था अपने कॉफिन से, the pharaoh again rested in peace. वो जो पैरा था वो फिर से रेस्टेड इन पीस कर रहा था, यानी कि उसकी आत्मा को शांति मिल रही थी। वेयर द फ्यूनररी प्रीस्ट, जहाँ पर जो अंत्येष्टि के जो पुजारी थे, हैड लेड हिम, उन्होंने रखा था उसको फॉर सो लॉन्ग, इतने लंबे समय तक। इसका मतलब है बच्चों कम से कम तीन घंटे से भी कम समय लगा था टट को उसकी कब्र से ले जाके सिटी स्कैन करवाने में, और उस तीन घंटे से भी कम समय में फिर से टट को ले जाके उसकी कब्र में रख दिया गया था, जहां पर अंत्येष्टि के जो पुजारी थे उन लोगों ने टट को बहुत समय पहले रखा था।
बैक इन द ट्रेलर, तो ट्रेलर के अंदर a technician pulled up astonishing images of Tut on a computer screen. Trailer के अंदर जो टेक्नीशियन था उसने निकाली एस्टॉनिशिंग इमेजेस, आश्चर्यजनक छवियां ऑफ टट, टट की on a computer screen, computer की स्क्रीन पर। A grey head took shape from a scattering of pixel. एक ग्रे रंग का जो सर था उसने आकार बना लिया from the scattering of pixels, उन बिखरे हुए पिक्सल्स से। And the technician spun and tilted it in every direction. और उस सर को उस टेक्नीशियन ने घुमाया और झुकाया हर दिशा में। नेक वर्टिब्रे, जो नेक की जो वर्टिब्रे होती है यानी कि रीढ़ की जो हड्डी जो जिससे गर्दन जुड़ी होती है, appeared as clearly as in an anatomy class. वो बिल्कुल वैसी ही दिखाई दे रही थी साफ रूप से जैसे कि शरीर रचना विज्ञान की कक्षा में। तो बच्चों क्या क्या है यहाँ पर शब्द इंपॉर्टेंट देखिए। सबसे पहला है रिमूव्ड, रिमूव्ड यानी कि हटा दिया। फिर है rested in peace, rested in peace यानी कि आत्मा को शांति मिले। फ्यूनररी यानी कि अंत्येष्टि। प्रीस्ट्स यानी कि पुजारी। एस्टॉनिशिंग यानी कि आश्चर्यजनक। इमेजेस मतलब चित्र या फिर छवि। स्कैटरिंग, स्कैटरिंग यानी कि बिखरे हुए। स्पन यानी कि घुमाना। टिल्टेड यानी कि झुकाया। डायरेक्शन मतलब दिशा। वर्टिब्रे यानी कि रीढ़ की हड्डियां। वो बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही थी बच्चों जैसे कि शरीर रचना विज्ञान की कक्षा में। Other images revealed a hand, several views of the rib cage and transection of the skull. और बहुत सारे और छवियां आई जिसने रिवील की, प्रकट किया यानी उजागर किया एक हाथ को। Several views of rib cage, several यानी कि कई और व्यूज यानी दृश्य। यहाँ पे सेवरल व्यूज का मतलब क्या है? कई चित्र रिब केज के, पसलियों के ढांचे के। And the transection of the skull, और खोपड़ी के ट्रांजैक्शन की भी छवि मिली उन्हें। But for now the pressure was off, पर अब जो ये दबाव था वो कम हो गया था, चला गया था। Sitting back in his chair, अपनी चेयर में वापस पीछे बैठते हुए, पीछे झुकते हुए, ज़ाही हवास स्माइल्ड। ज़ाही हवास ने क्या किया? वो मुस्कुराए। Visibly relieved that nothing had gone seriously wrong. और ये क्या थे बच्चों? स्पष्ट रूप से रिलीव्ड हो गए थे, भार मुक्त हो गए थे कि कोई भी चीज़ गंभीर रूप से गलत नहीं हुई।
I didn't sleep last night. और क्या बोले ये कि मैं पिछली रात को सोया ही नहीं। Not for a second, एक सेकेंड के लिए भी नहीं। He said. I was so worried, मैं कितना चिंतित था। But now I think I will go to sleep, पर अब मैं सोचता हूँ कि मैं अब सोने चला जाऊँगा। तो क्या क्या शब्द पढ़े बच्चों हमने, देखिए। अपीयर्ड यानी कि दिखाई दी, क्लियरली यानी कि साफ, एनाटॉमी यानी कि शरीर रचना विज्ञान, रिवील्ड मतलब प्रकट की, सेवरल यानी कि कई, व्यूज, व्यूज की स्पेलिंग क्या होती है बच्चों? व्यूज की स्पेलिंग होती है V I E W S. Views का मतलब होता है दृश्य। रिबकेज यानी कि पसलियों का ढांचा, स्कल यानी कि खोपड़ी, प्रेशर यानी कि दबाव, सिटिंग बैक, सिटिंग बैक यानी कि पीछे झुकते हुए बैठना, स्माइल यानी कि मुस्कुराया, विजिबली यानी कि स्पष्ट रूप से, रिलीव्ड मतलब भार मुक्त हुए, सीरियसली यानी कि गंभीर रूप से, रॉन्ग यानी कि गलत। By the time we left the trailer, तो जिस समय हम ट्रेलर से निकले, descending metal stairs to the sandy ground, और क्या करें हम ट्रेलर से निकल के डिसेंड हुए, उतरे मेटल की उन सीढ़ियों से और वहाँ से होते हुए गए हम रेत के उस मैदान में। The wind had stopped, इस समय तक जो हवा थी वो रुक चुकी थी। The winter air lay cold and still, और वो जो सर्दियों की हवा थी वो एकदम ठंडी और स्टिल लग रही थी, शांत लग रही थी। लाइक डेथ इटसेल्फ, जैसे कि क्या हो, ये हवा खुद ही मृत्यु हो। In its valley of the departed, अपनी उस डिपार्टेड लोगों की, दिवंगत लोगों की उस वैली में। Just above the entrance to Tut's tomb stood Orion, जो प्रवेश द्वार है टट की उस टूम का, टट की उस कब्र का, वहाँ पर खुद खड़े हैं ओरियन। द कॉन्स्टिलेशन, और ये क्या है ओरियन बच्चों? एक कॉन्स्टिलेशन है, एक नक्षत्र है। That the ancient Egyptians knew as the soul of Osiris, जिसको जो प्राचीन मिस्र के लोग हैं वो जानते थे ओसिरिस की आत्मा के रूप में, the god of after life. और ओसिरिस कौन थे? जो देव थे आफ्टर लाइफ के, यानी कि मृत्यु के बाद के जीवन के। Watching over the boy king, और क्या मानते थे ये लोग, जो प्राचीन मिस्र के लोग थे, वो ये मानते थे कि ये जो मृत्यु के बाद के जीवन के जो देवता हैं वो क्या कर रहे हैं, वो देख रहे हैं उस राजा को, जो कि क्या था बच्चों, किशोर राजा था। तो बच्चों चार शब्द पढ़े हैं ना हमने यहाँ पे।
इन चारों को रिवाइज करते हैं। देखिए, सबसे पहला है डिसेंडिंग। डिसेंडिंग यानी कि उतरते हुए। फिर है डिपार्टेड। डिपार्टेड यानी कि दिवंगत। एंट्रेंस यानी कि प्रवेश द्वार। कॉन्स्टिलेशन यानी कि नक्षत्र। तो बच्चों, मैं उम्मीद कर रही हूँ आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा, आपको समझ भी बहुत अच्छे से आ गया होगा। हमने इस चैप्टर में जाना राजा टट के बारे में, और कौन थे ये राजा? ये थे राजा प्राचीन प्राचीन मिस्र के। और फिर एक जो पुरातत्ववेत्ता थे यानी कि कार्टर थे, उन्होंने खोजी थी इनकी कब्र। और कब्र को खोजने के बाद उन्होंने उसको यानी कि टट को जांच करने के लिए कब्र से जब अलग करना चाहा तो ऐसा संभव नहीं हुआ, इसलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने काट कर अलग कर दिया उस टट को। और फिर क्या समझा गया कि ये काम उन्होंने अच्छा किया, वरना जो टट की उस मम्मी के ऊपर सोना चढ़ा हुआ था उसके लिए जो थीव्स थे, जो चोर थे, वो क्या कर सकते थे, क्षति पहुंचा सकते थे उस मम्मी को। और फिर क्या हुआ बच्चों, एक सिटी स्कैन उजागर हुआ और उस सिटी स्कैन में क्या उजागर हुआ, बहुत बारीकियां उस टट के शरीर की, यानी कि पसलियों का ढांचा, जो स्कल, यानी कि बहुत सारी इमेजेस मिली। और इन इमेजेस से करना क्या चाहते हैं, इन इमेजेस से जानना चाहते हैं टट की मृत्यु के बारे में और उसके जीवन के बारे में। तो बच्चों, अब मिलेंगे अगले वीडियो में और करेंगे हम इसी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।